CCS University से संबंदित NEP समस्टर एक्जाम में प्रोजेक्ट फीज के नाम पर हर स्टुडेंट्स के 1390 रुपे काटे जा रहे हैं जबकि कोलेजों में आज तक कोई प्रोजेक्ट बनवा ही नहीं बता गया है ऐसे में स्टुडेंट्स इसकी सिकात उनिवस्टी में कर चुके हैं लेकिन कोई समदान नहीं हुआ है इसके रिगार्डिंग ट्वीटर पर भी जो है ट्वीट किया गया था कि स्टुडेंट्स से अतिरिक तिफीस वसूली की जा रही है लगतार सिकाते की जा रही है इस पर जो है यहाँ पर द्रेंदर कुमार वर्मा ने जो रेजिश्टार है CCSU के इस पर बताया है कि सम्बंद में जाच की जा रही है, कमपनी से बात की गई है, दिखवाया जा रहा है किस चीज का पैसा काटा जा रहा है, अगर वास्तों में कुछ गलत पा जाता है तो सम्ब में कुछ न कुछ जल्द किया जाएगा, आज की न्यूज है, इसमें है कि पांचवे समस्टर के बाद छटे समस्टर में भी ले रहे है प्रोजेक्ट फीस, सेल फाइनेंस कोलेज महाविदाल्य संग ने फोम भरने के नाम पर आर्थिक उत्पीडन का लगाया आरोप, उसक में की में अंगरेजी चतुरत समस्टर में पंदरा सो बीस उर्पे प्रोजेक्ट फीस ली गई, पिछले विसम समस्टर में भी ली गई, अतिरिक फीस अब तक वापस नहीं हुई, चटे समस्टर में ली जाने वाली प्रोजेक्ट फीस, पांचवे समस्टर में ही समायोजि अब तक कोलेजों में ही पड़े है विस्विदाले रोल लिस्ट मुहेया नहीं करा परा है इस कुटनी में देरी से परिक्सा परिणाम भी देर से आएगा छात्रों से अतिरिक्त लिए गए सुल्क का हिसा विस्विदाले किसमद में दिखाएगा अतिरिक्त सुल्क वापसी प पहली बार चात्रों से 1520 रुपे अतरिक्त ले रहे M.A. और M.C. में भी 1520 रुपे प्रोजेक्ट फीस लेगे लगे विरोध के बाद हटाया लेकिन M.S.C. में अब तक ले रहे है N.E.P. छटे समस्टर में प्रोजेक्ट के नाम पर 1390 रुपे ले रहे लेकिन कोलेजों में कोई प्रोजेक्ट कारी है हुआ ही नहीं Agency करमचारी हेलप लाई नंबर नहीं उठा दे इसे दूर दराज के छात्रों को अधिक प्रेशानी होती है N.E.P. पांचो समस्टर में ली गई 1390 रुपे प्रोजेक्ट फीस अब तक छटे समस्टर में समयोजित नहीं हुई जबकि विश्वी दाले ने बोला था कि जो अतरीक्ट फीस आपकी कटी है वो नेक्स समस्टर में समयोजित कर ली जाएगी इस पर धिरेंदर कुमार वर्मा जो रेश्टार है CCS उनवेस्टी के नों ने कहा है कि वापस करेगे छात्रों की अतरीक्त फीस वीबिन पाठेकरों में जिन चातरों के अत्रीक्त सुल्क कटे हैं उनकी राशी उसी खाते में वापस होगी जिन चातरों ने साइबर कैफे वाले खातों से सुल्क जमा कराया है वे अपने आधार काड के साथ बैंक वीवरन लगाकर आवेधन कर सकते हैं यानि कि जिन छात्रों ने जिस एकाउंट से पेमेंट किया है उसी एकाउंट में ही फीस वापस होगी चाहे उन्होंने साइबर कैफे से फॉम बरवाया हो या फिर अपने अकाउंट से फॉम बरवाया हो अगर आपने साइबर कैफे से फॉम बरवाया है यानि उसके अकाउं जैसे इसके रिगार्डिंग को लाटेस्ट अब्डेट आती है तो आपको वीडियो के मदम से बता जाएगा, साथ में आपको टेलिगराम गुरूप में भी सूचना दी जाएगी के साथ ही MS University यानि की मास अकुमरी उनिविश्टी साहनपुर की बात करें तो B.A.D. Back Paper Examination First Year Second Year, B.A.D. M.A.M. को Man Exam Second Year और X Examination Form First Second Year और Man Examination Form First Year Second Year और Third Year के स्टूडेंट्स के जो लास्ट डेट थी उसको विस्तारित किया गया है और जमा करा करें अगर आपके कोई भी कोस्टन से कोयरी है तो में comment करें सात में हमें Facebook, Telegram इस्टा दी पर follow कर ले उसके साथ ही अगर आप चल पर नहीं हो और पहली बार वीडियो पर विजिट किया है तो प्लीज चान को जुरूर सस्क्राइब कर ले साथ मुंबैल लगन को जुरूर दोबारे तो मिल दो गोला टेस्ट अपडेट के साथ तब तक लिए जाहीं